भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं और ग्राउंड से जुड़ी हर खबर आपके सामने लेकर के आते हैं।
अरे ओ किसे
भाई पूरे हरियाणा की नज़र है बड़ौदा उपचुनाव के ऊपर। कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता हमारे साथ जयप्रकाश उर्फ JP जी बातचीत करेंगे इनसे चुनाव को लेकर के किस तरह की जो रणनीति बनाई गई है कांग्रेस पार्टी।
चलेंगे थोड़ी देर में।
राम राम जी।
राम राम जी, एकदम बढ़िया।
और जी कैसे हैं सर? आज की जो रैली की गई है पूरा मतलब फुल भीड़ थी, क्या कहना चाहेंगे, क्या लगता है कांग्रेस पार्टी को कहाँ देखते हैं सर आप यहाँ पर?
अब भी कोई शंका है क्या?
जी।
यहाँ तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नाम से लोगों में इतना जोश आता है और नौजवान भूपेंद्र सिंह हुड्डा के, दीपेंद्र सिंह हुड्डा के एक दीवाने हैं, तो लोगों ने मन बना लिया है।
हम्म। हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से जो कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, वो जो सूझबूझ है, क्योंकि एक लंबे अरसे से एक चर्चा रहती है कि राजनीति में बड़े परिवार आते हैं, साधारण परिवार के लोगों को मौका नहीं मिलता।
हम्म जी, हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये भी लोगों में चाव है कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक साधारण किसान के बेटे को मौका दिया है, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा उसके पक्ष में वोट डालो और कांग्रेस बहुत भारी बहुमत से जीतेगी।
हम्म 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 जयप्रकाश जी, आप ये बात कर रहे हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक ऐसे प्रत्याशी को उतारा जो किसान परिवार से हैं। काफ़ी लोगों की राय निकल कर के आई थी। जिस डॉक्टर कपूर नरवाल के समर्थन वाले दिन, उससे पहले की बात बताता हूँ मैं, काफ़ी लोगों की राय ली गई थी। उनका कहना था कि रणदीप सिंह सुरजेवाला और जो कुमारी सैलजा की तरफ से एक प्रयास थोड़ी गुटबाजी का कारण है ऐसे टिकट मिलना, उनको क्या जवाब देना चाहेंगे सर?
ये हमारी पार्टी का मामला है, ये मैं मीडिया के सामने कुछ नहीं कहूँगा।
जी सर। जी जी। अच्छा सर, तो आ, किसान आंदोलन जो लगातार जयप्रकाश जी बढ़ता ही जाने लग रहा है, जब कृषि मंत्री से भी जब बातचीत की JP दलाल से, तो मैंने कहा सर किसान आंदोलन बढ़ता ही जा रहा है, और उन्होंने कहा कि ये जो किसान आंदोलन है किसान नहीं कर रहे हैं, ये कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे हैं। क्या ऐसा ही है सर?
पहली बात तो है कि जो कृषि मंत्री जी है उन्होंने खुद ही ये पता नहीं है कि किसान क्या होता है।
जी, हम्म जी।
ये तो गुड़गांवा में व्यापार करते हैं और व्यापार भी, भी बिल्डर्स का करते हैं,
हम्म हम्म
कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं।
जी।
तो JP दलाल ने कौन सा ऐसा खेती का काम किया होता तो पता लग जाता।
हम्म
आज ये सौ फीसदी किसान आंदोलन कर रहे हैं, मजदूर आंदोलन कर रहे हैं, और हम जय जयप्रकाश को कहते हैं अगर उसमें थोड़ी सी भी नैतिकता है वो जनता के सामने संदेश दे कि जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने 9 अगस्त 2007 में कृषि बिल पास किया था, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड एग्रीकल्चर बिल, क्या उस पर अड़िग रहेंगे या उसको छोड़ करके भाग जाएंगे?
हम्म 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 जी हम्म
क्योंकि अब दो बिल सामने आएंगे, एक तरफ हरियाणा प्रदेश की सरकार जो 2007 में हुड्डा साहब ने बनाया था हरियाणा के लिए, और एक केंद्र की सरकार ने जो बनाया है।
हम्म हम्म
तो जयप्रकाश जी पहले ये जनता को बताएं क्या हरियाणा प्रदेश में बनाए हुए जो ऑलरेडी बिल लागू है उसको बदलेंगे कि नहीं बदलेंगे?
हम्म बिल्कुल।
कई बार जब जनता से मिलते हैं या कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेताओं से मिलते हैं, आप जैसे जो दिग्गज नेता वो कहते हैं कि हुड्डा का गढ़ है, यहाँ से जीत होगी। लेकिन गठबंधन सरकार JJP बीजेपी नेताओं से कहते हैं तो उन्होंने कहा कि लोकसभा रोहतक भी तो हुड्डा का गढ़ था, वहाँ भी तो दीपेंद्र की हार हुई थी। ऐसी ऐसी बातें इनके ऊपर क्या कहना चाहिए?
हार थोड़ी हुई थी दीपेंद्र सिंह के तो काउंटिंग कैप्चर कर ली थी सरकार ने, हार कैसे हुई थी?
जी।
मतलब इतना घिनौना कार्य जो सरकार ने किया है दीपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ, यानी कि फौज के वोट भी जर्नल से कह करके और जो जर्नल को उपहार दिया, फिर जर्नल को उपहार स्वरूप सारी फौजों का अध्यक्ष बना दिया।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। अच्छा ये ये साठ गांठ की गई थी।
मुझे मुझे साठ गांठ की गई थी, फौज में साठ गांठ की गई, पुलिस में साठ गांठ की गई, कर्मचारियों के जो पोस्टल बेल्ट आने थे उसमें साठ गांठ की गई।
जी।
जनता के वोट के हिसाब से तो दीपेंद्र सिंह जीत रहा था।
तो अब कैसे कह सकते हैं आपकी बड़ौदा उपचुनाव के अंदर सीधी सरकार से टक्कर है कि कांग्रेस पार्टी जीतेगी?
सरकार से कहाँ टक्कर है? सरकार तो खुद में मर्द पर आए है।
जी।
सरकार है कहाँ?
जी।
सरकार है कहाँ? जिस तरीके से एक एक दिन में पाँच पाँच छः छः मर्डर हो रहे हैं, व्यापारियों को लूटा जा रहा है, कर्मचारियों की छटनी हो रही है, कानून व्यवस्था की स्थिति चौपट हो चुकी है, महंगाई चरम सीमा पर है, प्याज जो आम आदमी गरीब आदमी खाता है उसका भाव पचहत्तर रुपये किलो हो गया।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
सरकार है कहाँ?
चलिए और जो जी।
मुख्यमंत्री जी कोरोना में, डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने ड्रामा कर दिया, मैं भी कोरोना में।
हम्म हम्म।
ये गठबंधन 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 पार्टी है कहाँ? एक गठबंधन का आदमी तो गया हुआ कहीं बाहर ही, जच्चा बच्चा का।
हम्म। अच्छा जी। चार प्रोजेक्ट दिए हैं बीजेपी ने अभी यहाँ पर।
कौन से?
आईएमटी दिया है और जो बुटाना कॉलेज उसको यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। राइस मिल इस प्रकार के प्रोजेक्ट दिए गए हैं।
ना तो बुटाना को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया।
जी।
अगर कोई आदमी उसकी चिट्ठी ला के दिखा दे तो जो जनता कहे मैं वो दंड स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ, झूठ है।
हम्म हम्म।
दूसरी बात यह है कि आपने कहा
हम्म। आईएमटी।
आईएमटी, आईएमटी जो खरखोदा में थी उसे चालू करवा लो ना, जो लाड चौड़ी में थी उसी को चालू करवा लो ना।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इन्होंने तो ये भी कहा था जींद में मेडिकल कॉलेज बनाएंगे, आज पाँच साल से शिलान्यास किया हुआ है, आज तक तो जींद में मेडिकल कॉलेज नहीं बना।
हम्म जी। हम्म हम्म।
इन्होंने तो ये भी कहा था हर जिले में हेडक्वार्टर के ऊपर एक एक मेडिकल कॉलेज बनाएंगे, आज तक तो कोई नहीं बनाया।
जी।
यानी कि ये झूठ और लूट के सहारे जो ये गठबंधन सरकार है, इसको शुद्ध भाषा में मैं ये कह सकता हूँ कि अखंड अखंड
हम्म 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 जी।
घमंड, अहंकार और संपूर्ण लूट दोनों दलों का एक ध्येय ध्येय है, एक लक्ष्य है, उस पर सरकार डटी हुई है। सरकार तो है ही नहीं।
क्या आप संदेश ग्राउंड MEDIA के माध्यम से बड़ौदा हल्के की जो जनता है क्या संदेश देना चाहेंगे सर?
मैं बड़ौदा हलके के हर मतदाता से निवेदन करूंगा कि साथियों, ये तो बेर को अंगूर कहने का प्रयास कर रहे हैं बीजेपी के लोग, और JJP का जहाँ तक सवाल है, मैं मानूं अगर दुष्यंत चौटाला जाओ ना गांव में, जाओ वोट मांग के दिखाओ इनके लिए, पता उनकी हैसियत का पता लग जाएगा।
हम्म हम्म जी। जी।
मनोहर लाल जी जब गांव में जाएंगे अब जवाब देंगे ना, पहले एज ए चीफ मिनिस्टर आते थे, आप पता लगेगा जब जनता पूछेगी कि आप घोषणा तो कर गए, वो फाइल कहाँ है।
हम्म हम्म हम्म।
अब ये कहने से थोड़े बोलो कोड ऑफ कंडक्ट लग गया।
हम्म।
चीफ मिनिस्टर चाहे तो रातों रात में कोई भी शिक्षण संस्थान बना सकता है, और उसका उदाहरण मैं देता हूँ।
हम्म।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा 26 जनवरी 2006 को जींद में आए थे
हम्म
और रात को उन्होंने कहा, सुबह कहा कि भाई मैं जींद में रीजनल सेंटर बनाऊंगा कुरुक्षेत्र कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का।
जी।
लेकिन दस दिन में चिट्ठी आ गई। वह चिट्ठी कहाँ है? चिट्ठी दे दो।
बिल्कुल।
अगर इन्होंने बुटाना को यूनिवर्सिटी, बुटाना जनता बुटाना को यूनिवर्सिटी बना दी, वो चिट्ठी दिखा दो।
जी। हम्म हम्म।
वो कह रहे मैं खरखोदा में I am T बनाऊंगा, चिट्ठी दिखा दो। चल बीजेपी का एक नेता मुझे ये बता दो, जो ये सड़क बनेगी ना एक्सप्रेस हाईवे, ये कहाँ से बनेगा ये बता दो।
हम्म हम्म जी।
इन पर ड्राइंग ही नहीं है, इनका इंटरेस्ट ही नहीं है, झूठ बोल रहे हैं।
हम्म
मुख्यमंत्री जी ने तो कह दिया, बोला कुंडली से चलेगा, खरखोदा के साथ से जींद जाएगा, जींद से नरवाना।
हम्म हम्म
अरे भैया वहाँ नहीं जाएगा, ये कुंडली से नहीं चलेगा, ये खरखोदा से चलेगा।
जी। हम्म
खरखोदा से चल करके बड़ौदा होता हुआ, और मेरे विधानसभा क्षेत्र में किठाना बड़ा गांव है, खरक पांडो बड़ा गांव है, मेरा अपना जो नेटिव विलेज है, वहाँ से होता हुआ सीधा पंजाब जाएगा।
हम्म हम्म
वो है इसका रूट। रूट का ही पता नहीं इन्होंने, यार ये तो झूठ बोल रहे, क्या आप इन पर विश्वास करोगे? आप आप बताओ, आप विश्वास करोगे? जींद में मनोहर लाल जी पत्थर रख गए कि मेडिकल कॉलेज बनेगा, गृह मंत्री भी साथ थे, वो आज तक नहीं बना।
हम्म तो क्या जी।
आपको विश्वास है कि जींद में मेडिकल कॉलेज बनेगा? आप बोलो।
नहीं क्या फिर ये सुनो सुनो सर।
नहीं नहीं नहीं, आ, आ, आप ये बताओ।
नहीं देखिए क्या ये ढकोसला लगता है फिर आपको?
नहीं नहीं, आप इस बात नहीं नहीं, आप ये आप बताओ जनता को कि ढकोसला है कि नहीं, आप जवाब दो।
चलिए सर तो ढकोसला लगता है आपको अब ये जो बीजेपी की तरफ से किया गया?
यार इसमें भी कोई शंका है तो तेरी मन से बता दे।
हम्म।
पाँच साल से जींद में मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास किया हुआ है।
भाई पूर्व मंत्री है और मतलब राजनीति के चाणक्य कहा जाए हरियाणा का। क्यों जी?
नहीं, मैं तो चुन के चुन के नहीं हूँ, मैं तो एक पार्टी का साधन का है, तो खुद जवाब दे दे।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म।
पाँच वर्ष से मेडिकल कॉलेज का नींव पत्थर रख दिया मुख्यमंत्री ने, गृह मंत्री जी आए थे, नहीं बना ना।
हम्म अभी तक तो अभी तक तो नहीं बना हुआ। जी।
यही जनता को आप संदेश दो, मैं क्यों दूं?
हम्म
मैं तो एक पॉलिटिकल पार्टी का कार्यकर्ता हूं।
हम्म हम्म
आप ये संदेश दो कि लोगों इनके बहकाई में मत आना, ये बहरूपी किस्म के लोग हैं, रंग बदल बदल के आते हैं।
हम्म हम्म जी।
आज इनके जितने मंत्री हैं, जितने इनके विधायक हैं, चाहे वो जच्चा बच्चा के हों और चाहे बीजेपी के हों, ये टेलीफोन नंबर दे जाएंगे, जिस दिन तीन बजे वोट पड़ जाएगी दोबारा नंबर ही बदल लेंगे।
हम्म हम्म। हाँ जी।
हाँ, मैं इन जानू चौटाला लेना है।
अच्छा चलो जी धन्यवाद जी ग्राउंड MEDIA से बात करने के लिए।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ वही पूर्व मंत्री जी जी।
मास्टर हैं नन्नू छोरे, हाँ नंबर बैंक जाए बेटा।
<laughs> जय प्रकाश जी और तमाम वो जानकारियाँ ग्राउंड MEDIA की जो उपचुनाव को लेकर के आपके साथ शेयर करते हैं। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ग्राउंड MEDIA के लिए विधानसभा क्षेत्र बरोदा से मजहब।